हम दूसरा पाट निया इंवत्तिया इस पाट के लिखक है स्री सुदर्सन। सुदर्सन्जी का मुल बास्तरिक नाम बद्रिनार सर्माता। आपका जन्म पंजाम राज्य के सियाल को नाम स्थार में हुआ था। बच्पंसरी आपने कहान्य रिखना प्रागर्म दिया था। उस पलता, सुप्रबाद, परिवत्म, पनगर्ण, नगीना, आदिया के सुप्रसी कहानी सब्रब है। आपका एक मार्ट रोफ़न्यास के भाग नंथी। इस कहानी में सम्राड पसोग सबस्रेश्ट नियाई मंद्री की कोज मिलता। सिसुपाल से मुला का भोने पर उसकी योग्यता देख कर उसे नियाई मंद्री बनाया। नियाई न राजा देखता है न नुद। नियाई कंत्र के विश्पास दिराने के लिए यहां कुरायस किया दिया है। नई पिड़ी के लिए इस प्रेरग कहानी बारा नियाई कंत्र की जिन्यदाई का भी महत्वक समझाय दिया है। अब हम इस कहानी में देखते हैं समझते हैं कि नियाई कंत्र का काम कितना कछीन, कितना महत्वकुर्ण होता है। संध्या का समय था। चार और अंतार थे चुकाता है। एसे में किसी ने बापक से घर का दर्वाज़क टटटाया। कौन है ग्रामाण सिसुपाल ने को बड़ा सादर्वाज़क बोलते हुए पुछते। एक परकेसी बापक से आवार है। क्या मुझे राज़कार्टने के लिए एक स्वान मिल जाएगा। जेसे दिस सिसुपाल ने पूरा ग्रवाज़क बोला। उनके सामने एक नव योग कड़ा। उन्होंने मुश्कुरागर कहा। यह मेरा सोबाग्य में अतिथी के चर्म से यह लगर पमित्रव हो जाएगा। आईए पधारिए। अतिथी को लेकर सिसुपाल गुर में अगले और उनका अदरसत का पुला। फिर दोनों उस समय की देशती अवस्टापर पाले करने लगे। चिसुपाल में का आजकर बड़ा अन्याई हो रखाए। पर अग्तु पर देशी इस पाल से संब्द नथा। वह बोला, दोस दिकारना को सुदुम में पर तो कुछ करके दिखाना कखीन है। चिसुपाल गुले, अउसर में तो दिखाज की न्याई मिशेकेते हैं। फिर पर देशी बोले, तो आख अउसर चाहते हैं। चिसुपाल गुले, हाँ अउसर चाहता हैं। फर देशी बोले, फिल कोई न्याईन दिखा। चिसुपाल गुल दनी। फर देशी बोले, कोई अउरती दंसे न मजीन। चिसुपाल गुले, नची। पर्देशी ने मुश्कुराटर कहा यहा बहुत कठी काम है फिर सिसुपाल बोले ब्रामाट के लिए कुछ भी कठी नहीं है मैं नियायका दंका बचा कर दिखा दूगा यहाँ पर्देशी दी ए से मुश्कुराए पर कुछ नहीं भोले फिर कुछ देर बार वे सोग गळे हमें एक वकत केवु पनिमत्व शांचनों समय अतों त्यारे एक ब्रामाट ने क्या एक व्यक्ति आगे एक व्यक्ति एन्हों दर्वाचो प्पतामेओ और परशी एक ड्रामाट जेने दर्वाचों खुलेओ कदे शीचे एक अहरें एक राड अही आमारें तिया रहुद गुचे. रोका भुचे तोमने गुणी जग्या अफसो रोका मतमाते, त्यारें शीशुपाले ंहें गा पाडेंचे, येने में मार्धती आपेंचे, अने इना धर्मात लावेंचे तिया परसी बन्दे बचे चपचा खाई छे वादों खाई छे यारी सिशुपाल करेचे के आज आजे खाले जे काम केरे रहे हुशे बो अगुलूचे पर्ण बदामें अन्याइक भाई ते उचाह रहे हुशे तो अमेरीके पर्ण बचे चपचा खाई से कदेची ले इंदी जैजे कुछ तियों बार सिसुपाल के ग्रतों सिवाप के आए और उन्हें दर्बार में चलने के लिए था सिसुपाल समग गए वे समझ नहीं सके कि समराट ने उन्हें क्यों गुलायाए कमी उस पर्ण देशी देगो समराट से जुगी सची सिखाया नहीं कर दिदी दर्बार में पमुषकर सिसुपाल का परेजा तरह में लगा जो उन्हें देखा कि पर्ण देशी के समराट पसोपे समराट बोले ग्रामाण देवता में आपको न्याय का अवसर देना चाहता मैं आप पयाए पहले तो शिखुमाल गवराए फिर बोले यदि समराट की यहीं इच्छा है तो में कैजार हूं बहुत की पलस्या न्याय मत्री गुए समराट के गवला और अपने हार से पंगूर की उतारतव सिखुमाल को पहनाने यह समराट असों की राज गुद्रा थी हुआ बन्यों हुँँ एक बड़ा दियुसों पन्छी सिखुपाल ने थिया सिखाही कहुचिया अवे सिखुपाल ने आ सिखाही लुटोने जोए अने फोड़ा असले मां पड़ी गया के के मां सिखाही आभिया छे अनि शिपायों येकी तो शिशुपाल ने, ये महीर कमने को शम्राणासों बोला में रहा छे, ये नुम दिल तो शिशुपाल को दरद माला हो, अनि पची ए शिपायों साथे त्या सम्राणासों पिसा में जाए छे, त्यारे पोडिकवार तो शिशुपाल छे, ये तो प्रहे या ये गो दोराइक कि मारे प्लाइक प्योंपी साते, दोरे यावय अबहा इइना, इंसाता मारे बनीवधितों दभाट उथा हैंथी, ऑन काहिए प्लीपितों तो एन ऐजीने, नहीं सिम्निल केता हैंड SEN यारे सम्रादसों के एना आत्माती अपुरी उताई के राज मुद्रा ही निचानी के शिशुपाल ने पेड़ाई अब शिशुमाल म्याय मत्रेते उन्होंने राज्य के समझेत व्यवस्ता करना आरूम कर दिया उनके प्रभुट से राज्य में पुरी तरसांती रहने लगी किसी को किसी प्रकार का भई में लिठा लोग गर्वाजे तक फुले छोड़ जाते थे चाल तरफ नियाय मत्रे के सुप्रबद और नियाय की दूम मच गई अब सुप्रबद ता मतला भोताले सु व्यवस्ता और दूम मच गई उन्होंता मतला भोताले प्रशित गोजाना अबे नियाय मत्री कोणों दा भोके सिशुपाल अबे इन्हा राज्यों मा भोव सुप्रब्यवस्ता एड़े पुधिकरी अने कोई लोगो ने कोई प्रकार्णों भई नोगो बोताना दर्वाजाबद पुला चोड़ी जाता अने तरे नियाय मत्री नीजें एपन खोब अबे नियाय मत्री किसी ने राज में पेड़े दाती हत्या करें सुपव होते कि यह पार चारों कर दो लोग पड़े मेरा अंत्रे शिशुपाल के तो गेजिली उड़े उन्होंने शाना पिना चोड़कर अप्रा दिता पता लगाने में राज दी नेक कर दिला बहुत प्रयतना करने के पार जो अप्रादी का पता चला तो शिशुपाल के आज चले कर दिकाना ना लगा स्वयव सम्राठ ने उस पेरेदार की धत्या की थी सम्राठ को अप्रादी कोशिक करना बहुत भी कर दिक काम था शिशुपाय करे भी, तो क्या करे? एक और बेट नियाय मंत्री थे, और दुसरी और समराण के सिवगत. परन्तु नियाय की द्रश्टी में, समराण और साधार अन्यक्ती में कोई पंतर नहीं होता. अगले दिन सिशुपाय दर्श्टी में कहुंचे, समराण पसोग सियासत पर बेटे, आते ही रुप मने सिशुपाय से पुछा, अप्रादी का बता चला, नियाय मंत्री ने साहच पुर्बत करा, जी हां, चल गर्या, तो फिर उचु बस्कित करो, नियाय मंत्री कुछ रुख फिर अपने उचुपाय अधिकारी को शंकेर करते हुए बोले, गन्वी इन्हें गिरफ्टार कर दो, मैं आगना देता हूँ, समक्रेब समराण की ओठा, जर्बार में नीज सब्दा चाल गई, समराण का चेहरा प्रोण से लाल हो गया, बेसिहासं से पढ़े हो गई, और ब अपने सब्दों में फिर दोबराया, गन्वी देखते क्या हूँ, अप्राणी को गिरफ्टार करो, दूसरे की छाण समराण के हाँँ में अध्वड़ी पढ़े, अवे बन्यो यू, बिजा देशे, सिशु पाय चे, एक दर्बार मां पहुंचिया, समराण का सोग सिहासं अपने पर पेटरा आता, अगने सिशु पाय तूचु समराणे, के अकड़ादी मढियो, त्या अपने जवाद आपयो, हाँ मढी कोई, त्या आपची, ए नियाईमंत्री प्रोणिकवाय पाय पन बोलता आती, अगने त्या आपची, सिथ को संकेत करे चे, समराणी सामें, अगने इना अधिकारी ने कहे चे, के गर्वीन तू ए समराण ने हस्पड़ी पेपना मिजे, गिरवतार करीने, क्या अची समराण छे, एक उदा मिले पाय, अपना जिदारी के, तो आखा राश्जदवार मां, एक तम बद्धा लीज़त ते जया है, के अरे, समराण पसो, के मिले पुष पायों हो आखा राश्जदवारी के, के तुर आखा राश्जदवारी ने क्या अची समराण पसो, को आई पशे लगदा है, क्या पसी, सिसुपा लगधान को आखा लगधे बना पसो के लगधे बना। अने 26 सम्राइट असो प्राम आत्मा अज़करी पेडराली दिलेचे नियाई मंत्री ने कबा असो तुपर पेडरेदार की हत्या का आरुप लगाया जाता है तुम इस ताद्या उपर देते हो सम्राइट बोल गाट करना दे नियाई मंत्री दिलू के अशो तारा उपर पेडरेदार नी हद्यानों आरुप लागे रोगे रोगे आनों जवाब तरी पासे छे त्यारे ए मुझे इचे के मारे अव्यसु जवाब अप्रों त्यार कशी नियाई मंत्री ने फिर बुचा तुम अपरा सिखाई रोगे हो हां मेने उसे मारा अवशिय थे पर उद्रण्ट था सम्राट का उद्र था बहुत उद्रण्ट था या नहीं तुमने एक राज्टर मचाने की अध्यां थी है तुम अपरा दीबो तुम हें बुच्जी उद्र में दिया जाता है नियाए मंत्री ने गीड़नाई ते दिया शीशू माले एक रहो करियो के भी तमे ने कोई पेख्रेदार ने नतिया करी छे यारे सम्राट शोपने दर ला दोशार माईं क्या हुमें हुँ सुको एस नांतर या काई ना बोल्या यारे सिशू माले तरीक आछू कीदू के सु तमे आ ब्रूत्यू जन्र ने गाया चो तो तमाले पासे कोई बचाव करिवा मांटे कोई सम्हूत चे के तमे आ प्राद स्विकार करों छो यारे एमके चे के आ आ हूँँ अंप्राद स्विकार करू चो पंड ए अविवेकी मतों ए पहिलादार मतों ए अविवेकी मतों इड्लामाटे मेहनू अपराद करियो छे। त्यार पची शिशु पाल छे नियाय मत्री ए सम्राइब पशोक ना हाथ माहाथ कली पेड़ामी अने इरप्तार करे छे अने बुद्यु दर्ण आपे छे। सबा में सम्नाटा छा गया, ज्याय मत्री का निरेस्टुन सम्राइब के से जुका लिया, वेको स्वयों शिशु माय की परिक्षा में संबल हो गया। सम्राइब का अधर एसे व्योंति को पाकर गद्द दोहो रहा था। तभी न्याय मत्री का सांके परपल एक पर्वचानी सम्राइब असों की सोने की पूति लेकर उपस्तित भोगया। न्याय मत्री ने पड़े उपर कहा, सज्जोनों यह सच थे कि भी न्याय मत्री नूँ और यह भी सच थे कि अप्राइब को गर्ण भीना चालिये। पर नूँ अप्राइबी ओर भोए नगी स्वयम सम्राइब करें। अवे शिशुपाई के छे के सज्जोनों आतों साचुन छे कि उपनियाय मत्री चुँ। पड़ आ राजनों सेवर पॉन्चु। मारे अप्राइबी ने दंड आको ए मारो अधिकार छे। पड़ ए दंड बेड़ दार फूर सम्राइब असों पर छे। तुमारे सूं करो। तो क्यार पच्छी ये करे छे। साच्करों ने राजनों को इस्वर का भूप माना गया। इसलिए उसे इस्वर की दंड दे सकता ले। एत एवर में आग्रा देतामन की सम्राइब को चेतावनी देगर छोड दिया जाए। और उनके स्थाइब पर इस सोने की मुंती को फासी पर रटका दिया जाए। जिससे लोगों को शिक्षा में। नियाई मत्री शिशुपाल एम कर्ये छे। के राजा छे एतो इस्वर्नों रूप छे। एन्ने आपडे धन्न आपी सकते। एवु सास्त्रों मा करेलू छे। तो एधना माडे आपडे सम्राइब ने चेतावनी माडे। जली अने माडे बटेन्न आपोयों अनि भब्यैक। एन्ने शोनानी वुर्ती ने फ्राशी आये . जर्जिश जा तरों करताबुत कि शिशुपाली ने राजमुद्रा सम्राण असोग के सामने रखती और बोले दो महाराज यह राजमुद्रा वापस ले ले मुझसे यह तोज नहीं उप्ठाया जाएगा हमें पर्यू कि राज अधर बार्वान के दरेट लों को चालिया गया पॉन्ट शिशुपाली यह नहीं गया त्यार बची शिशुपाली सम्राण असोग में कम्यों महाराज कम्यचे यहांने राजमुद्रा आपी होती नियाई हुद्री दरिके निए राजमुद्रा पाच्छी लेजियों महाराथी आप वोज छे यह नजी उठावी सका पसोग ने समान बरी दर्श्टी से उनकी ओर देखते हुए गजजजजबट से कहा आपने मेरी आँखे पोलती में आपका साहस प्रसंस नहीं अगे यह भोज आपके अधिरिक कम और कोई नहीं हुठा सकता नियाई मंत्री निरुकतर हो गए सम्राण दसोगे समान बरी दर्श्टी थी शीशुपार नहीं सामें जोयों अने, खुबल सुन्दर आपाजमा एन करू ए शीशु पार तमें मारी आपको पोई देदी छे, तमें खुब प्रसंच नी अच्छो, तमारा सिवाए आट्रबुदू मेहनद नुका, कठी नाए भरे नुका, विजापकोई व्यक्ति करी सकेते जन्यादी। अने, जिले, शीशु पार चे, एल वची काई जवाब आपकी सकता नजी। पवे अखे, आपाटमा, आगधनीमा आवेल, टिपणी, सकता और टिपणी समझते जे। शवपाणय का मतलब बतारे संद नशीत' अवस्द का मतलब बतारे मूगाठ राजप्तर्या संद का मतलब बतारे राश्चत की निसानी। सुप्रमज़ का मतलब होता है सूव्यवस्ता, पुद्रद का मतलब होता है और विवेति, नीज़त पुद्रद का मतलब होता है सांदि, अब हम इस पार्ट में आयोगे मुहावे का मतल समझते हैं शमं जाना, उन्ता होता है आस्चन्य चकित हो जाना, पलेड़्या रुड़ना, चित्ती होना दूममच जाना, प्रशित हो जाना, राज़ित एक करना, कडि मेंदत करना, ओन काटना, आस्चन्य में पढ़ना सीर चुकाना, लज़ित होना, गज़गर हो जाना, भाव इदो हो जाना, आपे भोड़ देना, सही परिस्किती समझना अब हम इस पार्ट के स्वाधिया के प्रश्नों कर, हम अपनी सेट बुक में लिखेगे से एक बार, विरो दिशप्ट, समाना दिशप्ट, और सारे रस्मों के स्वाधिया के लिखेगे नमस्ता